देसी क्वीन कही जाने वाली हर्यानवी डांसर सपना चौधरी भले ही आज स्टार्डम को इंज्वाय कर रही हैं लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब उन्होंने मजबूरी में इस पेशे में आने का फैसला लिया था जी हां आर्थिक संकट के चलते वह बारावी के बाद पढ़ाई भी नहीं कर सकी एक इंटर्व्यू में सपना चौधरी ने बताया था कि 2008 के अंत में पिता की मौत के बाद जिंदगी बदल सी गई थी सपना चौधरी के मुताबिक आर्थिक हालात विप्रित होने के चलते वह रात भर शो करती थी और सुबह स्कूल जाती थी सुबह स्कूल जाकर वह पढ़ने की बजाय कई बार वहां सो जाती थी सपना चौधरी ने कहा कि स्कूल के मामले में उनकी मा इतनी सकती थी कि सुबर छे बजे भी सो से लोटने पर स्कूल जाने को कहती थी उन्होंने कहा कि मैंने सिर्फ साथ वी क्लास तक ही रेगुलर पढ़ाई की थी लेकिन उसके बार नियमित जाना नहीं हो सका यही ने स्कूल के टीजर्स ने भी उनकी खूब हेल्प की थी सपना चौधी के मताबिक उनकी नोटबुक्स भी लड़कों के पास रहती थी और वही उनका पूरा काम करते थे कई बार तो वे लोग इस बात से चिड़ भी जाते थे कि वह कभी स्कूल नहीं आती और काम हमें पूरा करना पड़ता है सपना चौधी के मताबिक इस दौरार वह रात भर शो किया करती थी और सुबह आकर स्कूल जाती थी ऐसे में स्कूल जाकर पढ़ना मुश्किल था और वह सो भी जाती थी यहां तक कि हर्यानवी के जिन्द से एक शो करके लोटते वक्त उनका पाला एक सराबी से पढ़ गया था सपना चौधी ने उस वाक्ये के बारे में बताते हुए कहा मैं और मा एक बार जिन्द से शो करके आ रहे थे बस पूरी तरह से खाली थे और मैं एक सीट पर सो गई थी लेकिन पीछे से एक शराबी टौफियां खाकर मेरे उपर फेक रहा था वह घंटों तक ऐसा करता रहा और फिर मैं इससे परिशान होकर उठ गई मैंने मा को भी यह बात नहीं बताई कि वह मुझे छेड रहा है क्योंकि वह इससे विचलित हो जाती और कहती कि यह काम छोड़ दो यदि वह डांस और सिंगिंग के पेशे में ना आती तो क्या करती इस सवाल के जवाब में सपना चौधरी ये कहा कि मैंने मजबूरी में यह लाइन पकड़ी थी और ज़रान उतने पैसे भी नहीं होते थे कि स्कूल की फीस भी भरपाव यदि मेरे पिता का निधन नहीं होता और हलात विपरित न होते तो आईस बनने के लिए ट्राइ करती आपको बता दें कि सपना चौधरी के हाली में चटक मटक नलका कड़ करेगी ज़र सिगाने रिलीज हुए हैं मा बनने के बाद वह एक बार फिर से काम पर लोट आई हैं इस शाल की सुरुआत में ही उन्होंने वीर साहुशे साधी कर ली थी अक्टूबर में उनके मा बनने की खबर आने के साथ ही लोगों को उनके शाधी के बारे में पता चल गया था हाली में उन्होंने अपने बेटे और पती के साथ तश्वीरे शेयर की थी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें